वो Maharajganj Loksabha क्षेत्र जहां कभी चौतरफा लड़ाई की बात की जाती थी, अब एक तरफा लड़ाई की ओर बढ़ चुका है। कैसे चौतरफा लड़ाई से महाराजगंज सीधा एक तरफा लड़ाई की ओर आ गया है और कैसे Randhir Singh जो है बागी होने के बाद भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट कर दिए हैं, हम आपको पूरी खबर विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है और आप Janta Junction देख रहे हैं। कैमरे के पीछे हैं विशाल। Maharajganj Loksabha क्षेत्र जो कभी चौतरफा लड़ाई के लिए जाना जाता था, कभी चर्चा हो रही थी कि 2024 के लोकसभा चुनाव में महाराजगंज में चौतरफा लड़ाई है। एक तरफ तो भारतीय जनता पार्टी के सांसद जनार्दन सिंह Sigriwal भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर मैदान में थे, तो वहीं दूसरी तरफ से आकाश कुमार का नाम कांग्रेस उम्मीदवार की तरफ तौर पे घोषित किया गया था और वो इंडी गठबंधन के उम्मीदवार थे। वहीं तीसरी ओर Randhir Singh ने बागी होकर के निर्दलीय लड़ने का फैसला किया था और ये बोला था कि हम जनता के बीच जाएंगे और उसके बाद उनके आदेश पर यह निर्णय लेंगे कि हमको निर्दलीय लड़ाई लड़नी है कि नहीं। तो चौथी तरफ सच्चिदानंद राय ने ताल ठोका था कि हम निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे और इस कारण से Maharajganj Loksabha सीट का जो लड़ाई था वो चौतरफा हो गया था। लेकिन अब अचानक से सब मामला जो है धीरे धीरे शांत हो रहा है और भारतीय जनता पार्टी के लिए कहें तो एक तरह से बहुत ही आसान लड़ाई Maharajganj Loksabha सीट होने जा रही है। याद कीजिए वो समय जब सच्चिदानंद राय और Randhir Singh जैसे नेताओं के बागी हो जाने के कारण भारतीय जनता पार्टी की भी मुश्किलें बढ़ गई थी और इंडिया गठबंधन की भी मुश्किलें बढ़ गई थी। लेकिन अचानक से Randhir Singh, वो Randhir Singh जो प्रभुनाथ सिंह के बेटे हैं और प्रभुनाथ सिंह महाराजगंज से सांसद रह चुके हैं, वो अचानक से जदयू का दामन थाम लेते हैं, जनता दल यूनाइटेड का दामन थाम लेते हैं और अब जो है वो निर्दलीय मैदान में नहीं लड़ेंगे, निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में नहीं उतरेंगे, बल्कि भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार जनार्दन सिंह Sigriwal के लिए चुनाव प्रचार में उतरेंगे। आप समझिए कि कैसे वो Randhir Singh जो एनडीए और इंडी गठबंधन के लिए गले की हड्डी बने हुए थे, जिसको ना तो उगल पा रहा था इंडिया गठबंधन और ना ही निगल पा रहा था, वो अचानक से एनडीए के दामन में चले गए और फिर भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई को आसान कर दिया। वहीं सच्चिदानंद राय की अगर हम बात करें तो सच्चिदानंद राय पहले भारतीय जनता पार्टी से बागी होकर के निर्दलीय मैदान में कूदने की तैयारी कर चुके थे, लेकिन वहीं जब भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व और यूं कहें कि प्रधानमंत्री छपरा में सभा करने के लिए आए तो वो भी मोदी जी के साथ मंच पर दिखाई दिए और उसके बाद ये कयास लगाया जाने लगा कि सच्चिदानंद राय भी अब भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे।
मतलब ये कि Randhir Singh भी पहले बागी हो गए थे, राजद और एनडीए इंडिया गठबंधन से बागी हो गए थे और निर्दलीय कूदने का मन बना लिए थे, लेकिन बाद में वो भारतीय जनता दल यूनाइटेड का दामन थाम लेते हैं और भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के सपोर्ट में वोट मांगेंगे। और दूसरी तरफ सच्चिदानंद राय भी बागी हुए थे और वो भी अब भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में आ गए हैं और वोट मांगने लगे हैं। और इस कारण से इन दोनों बागी नेताओं के एनडीए में शामिल हो जाने से या फिर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लेने से, एनडीए का दामन थाम लेने से अब Maharajganj Loksabha की सीट जो है वो बहुत ही आसान हो गई है भारतीय जनता पार्टी के लिए और वहां पर कांग्रेस का पार पाना कठिन हो गया है। बाकी Maharajganj Loksabha से कौन विजयी होकर के आता है और जनता का विश्वास कौन जीत पाता है और ये मार्जिन कितना रहती है, ये देखना दिलचस्प होगा। बाकी आप इस चीज को लेकर के क्या सोचते हैं, Maharajganj Loksabha सीट को लेकर के क्या सोचते हैं और इन बागी नेताओं के एनडीए के समर्थन में आ जाने से क्या प्रभाव पड़ेगा, इस चीज को लेकर के क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।